किसी का कोई अन्नदाता नहीं है। सब अपनी मेहनत करके अपने परिवार का और अपना पेट भरते हैं। जितनी ज़रूरत इस हिंदुस्तान के प्रत्येक व्यक्ति को अन्न खरीदने की है, उतनी ही ज़रूरत किसान को जो अन्न का वो उपज करता है उसको बेचने की है। इसलिए किसी को किसान के रूप में अन्नदाता कहकर किसी की मेहनत को शर्मिंदा ना करें। देखिए, सबका अपना अपना काम है, सबका अपना अपना धंधा है। जिस तरीके से ये किसान आंदोलन अराजकता फैला रहा है, उसी तरीके से यदि दूसरे प्रोफेशन के लोग यदि अराजकता फैलाना शुरू कर दें, जैसे डॉक्टर जीवनदाता हैं, जो शिक्षक हैं वो ज्ञानदाता हैं, जैसे जो जज हैं, जो वकील हैं वो न्यायदाता हैं, जैसे पेट्रोल बेचने वाले पेट्रोल पंप के मालिक जो हैं वो ईंधनदाता हैं। यदि वो भी इस किसान आंदोलन से प्रेरणा लेके यदि संगठन प्रदर्शन के रूप में यदि अराजकता फैलाना शुरू कर दें तो शायद सही नहीं होगा। देखो, किसान आंदोलन वहाँ तक सही था जहाँ तक ये गलत का विरोध कर रहे थे। गलत का विरोध करना सही है, गलत का विरोध भी करना चाहिए। लेकिन इस किसान आंदोलन की आड़ में आप बताइए कि लाल किले पर झंडा फहराना क्या सही था? जिन बच्चों की स्कूलें एक साल से बंद थी, आज वो स्कूलें खुली हैं, आज उन स्कूलों को दोबारा से बंद करवाना सही था? जो बेगुनाह लोग जिनको कुछ नहीं पता इस आंदोलन के बारे में, उनके घर के बाहर खड़ी गाड़ियाँ जो हैं उनको तोड़ना सही था? जो पुलिस वाले हैं, जो इस देश के अंदर जो अराजकता फैल रही है उसको रोकने के लिए वहाँ पर खड़े थे, क्या उनके साथ मारपीट सही थी? किसान आंदोलन उनका सही था, बाकी सब कुछ गलत था। तो यह चीज़ सही नहीं है। इस तरीके के हो रहे आंदोलन का मैं घोर विरोध करता हूँ और जो भी इस संदेश को देख रहे हैं उनसे निवेदन करता हूँ कि इस तरीके के जो आंदोलन है उनका विरोध करें, उनका साथ कतई ही ना दें, वरना और भी बहुत सारे दाताएं हैं इस हिंदुस्तान में जो सब यदि इस आंदोलन से प्रेरणा लेके यदि विरोध करने लगे ना, तो इस हिंदुस्तान के अंदर गृह युद्ध जैसी स्थिति पैदा हो जाएंगी और एक दिन ऐसा नहीं रहेगा जिस दिन इस हिंदुस्तान में आंदोलन नहीं होगा। इसलिए ऐसे आंदोलन का विरोध करें, ऐसी अराजकता फैलाने वाले लोगों का विरोध करें और प्रशासन का साथ दें। मैं यही संदेश लेके आप सबके सामने आया हूँ। ठीक है, धन्यवाद।